प्रेज दलावडा सुपको जय मसी की मैं परमेसर का धन्यवाद देता हूं आज की सुबह दिखाने के लिए एक और दिन परमेसर ने हमारे जीवन में जोड़ दिया हम परमेसर को कोटी-कोटी धन्यवाद दे एक नया संदेश लेकर मैं आपका दोस्ट पाच्टर राजमैसी आपके संदेश है वो बहुत ही जरूरी है क्योंकि एक बात है जो प्रभु यिसमसी ने कही प्रभु यिसमसी ने कहा मती साथ अध्याय और उसके 21 बद में कि जो मुझसे हे प्रभु हे प्रभु कहता है उन में से हरेक स्वर्ग के राजमें प्रवेस ना करेगा प्रंतु वही जो मेरे स्वर्गे पिता की इच्छा पर चलता है। दो कटेग्रीज यहां पर प्रभु ये सुमसीने रखी हैं। और कहते हैं कि जो मुझसे हे प्रभु हे प्रभु कहें तो उन में से हर एक तो उसे कहेंगे कि हे प्रभु हे प्रभु क्या हम Hub Sum guess नहीं की, तेरे नाम से दुष्टा आत्माओ को नहीं निकाला, तेरे नाम से बहुत अचंबे के काम नहीं किये। तब मैं उनसे खुल कर बोल दूँगा कि मैंने तुमको कभी नहीं जाना है को कर्म करने वालों मेरे पास से धूर हो जाओ ये तो बहुत बड़ी बात प्रभू ये समसी ने बोली है तो क्या मतलब है इस बात का जो ये समसी ने इस वचन में बोली है तो इसे जानना बहुत जरूरी है हरे एक विश्वासी के लिए क्योंकि ये बात हमारे मन में एक डर को पैदा करती है कि ये समसी ने ऐसा क्यों कहा क्या मकसद था प्रभू ये समसी का क्योंकि हम देखते हैं चंगाई के जो परदान है वो पवित्रात्मा की और से बश्वानी का परदान है वो पवित्रात्मा की और से सामर्थ के काम करने का परदान है वो पवित्रात्मा की और से तो फिर प्रभू ये समसीन तीनों कामों को कंड़म क्यों कर रहे है या यूं कह सकते हैं कि इन काम करने वालों को कंडम क्यों कर रहे हैं कि मैं तुम्हें नहीं जानता तो आज इसी बात पर कोई करेंगे बड़े भेत की बात है दोस्तों ध्यान से सुनेगा पूरा वीडियो देखिए और इसे शेयर भी कीजे ताकि बहुसते लोग इन बातों को जान सके प्रेज दे लोड क्योंकि बहुस्ते पास्टर वो गलतियां कर रहे हैं आज जो यहां पर प्रभू ये सुमस्ती ने बताई है प्रेज दे लोड बने रही है मेरे साथ और पूरा वीडियो देखिए और इसे शेयर भी कीजे मेरे एक और चैनल है जैसे आप सभी जानते हैं जिसका नाम है ट्रू पल्स मैं आपसे कुझारिस करता हूं उसे जरूर सब्सक्राइब कीजे और उसके जो वीडियो वो भी शेयर कीजे ताकि संडे स्कूल में जो सवाल पुछे जाते बच्चों से ये सवाल उनके बहुत काम आएंगे एक अच्छी एक रजिश्टर त्यार हो सकता है इन सवालों का क्योंकि लगबग दोसों से ज़्यादा वीडियो मैं उसमें डाल चुका हूँ छोड़े छोड़े सवाल हो कि आज एक सवाल है और वो है कि यहना बप्तिस्मा दाता जिसने येसु मस्री को बप्तिस्मा दिया वो क्या खाता था उसका भोजन क्या था क्या था उसका भूजन अगर आप जानते हैं बाइबल में लिखा है अगर आप जानते हैं तो आप कॉमेंट्स वाक्स में लिख दीजिए अगर नहीं तो फिर डिस्क्रिप्शन में जाईए वहाँ पर आज की वीडियो का लिंक आपको मिलेगा उसे क्लिक कीजिए और जान ल एक छुड़ी सी परातना करके आज के वचन को मैं शुरू करूँगा प्रभूजी मैं धन्यवाद देता हूँ आज की सुभा के लिए बिंती करता है प्रभूजी आज के वचन को शेयर करने मेरी मदद सहता कर मेरे होटों को मेरे दिल दिमा को छूकर ब्लैस कर मेरी आत्मा देख रहे हैं सुन रहे हैं सब पर मैं तेरी आशिश बोलता हूँ हरे एक को आशिश इतकर हरे की रोग बिमारी चिंदा परिशानियों को अपने समर्थी नाम के दौरा दूर कर दे घरों से लड़ाई जगड़े तफर के मन मुटा तलाक के दुष्टात्मा बांजबन के दुष्टात्मा पज़े नशा करजा बिरुजगारी और असाध्य रोग हरे गर से दूर कर धन्यवाद देता हूँ प्रभू तुन्हें मेरी प्रात्ना को सुन लिया प्रभू येश्यू के नाम से मांगता हूँ आमेन प्रेश दलोट तो आईए एक छोटा सा वचन में आज आपके शेयर कर रहा हूँ और वो है मतिस साथ अध्याए 21 आयद से 23 आयद तक 2223 यहां लिखा है जो मुझसे हे प्रभू हे प्रभू कहता है उन में से हरे एक स्वर्ग के राज्ये में प्रवेश ना करेगा प्रंतु वही जो मेरे स्वर्ग पिता की इच्छा पर चलता है पहली बात तो यह कहिए प्रभू ये सुमतिने फिर दूसरी बात क्या कहते है और तेरे नाम से बहुत अचंबे के काम नहीं किये तब मैं उनसे खुल कर कह दूँगा कि मैंने तुमको कभी नहीं जाना हे कुकर्म करने वालो मेरे पास से चले जाओ तो प्रभू ये सुमतिने यहां पर इन लोगों के लिए एक ऐसा शब्द यूस कर रहे हैं हे कुकर्म करने वालो मेरे पास से दूर हो जाओ किन के लिए जो भिष्षवानी करते हैं जो चंगाई देते हैं जो सामर्त के काम करते हैं क्यों ऐसा क्यों कहा प्रभू ये सुमसी ने हम देखतें कि ये जो वर्दान है ये पवित्र आत्मा की और से मिले हम पढ़ सकते हैं पहला कुरुंतियों बारा अधियाई में हम पर लिखा है कि वर्दान तो कई परकार कहें लेकिन पवित्र आत्मा हर एक को उसकी सामर्थ के अनुसार बाढ़ देता है और जब हम अपनी सेवकाई शुरू करते हैं तब हम बहुत हमबल होते हैं अपने आपको ऐसा दिखाते हैं कि हम बहुत दीन हीन हैं हम प्रभु के अच्छे दास हैं और उसके बाद जब परमेसर हमें वर्दान देना शुरू करता है हमारे पर चंगाई का वर्दान आ जाता है क्योंकि जहां पर चंगाईयां होते हैं वहाँ पर सबसे ज़्यादा भीड़ होती है सबसे ज़्यादा भीड़ वहीं पर होती है दो वहाँ पर क्या होता है जंगाई पाने के बाद लोगों का जीवन क्या होता है वो फिर चले जाते हैं फिर उपने उनी कामों में लग जाते हैं उनका उधार तो नहीं होता ना वो तो भीड की भीड आते हैं हजारों लोग होते हैं और वो पैसा भी खर्च करते हैं सब कुछ करते हैं और चंगे होकर वहापर गभाहियां दे कर भी जाते हैं और फिर चले जाते हैं उनका जीवन कैसे बदलेगा बहुत दोरी है कि उनके जीवन को बदलना चंगाय के उधार नहीं है। तो यहाँ पर प्रभू ये सुमसी कहते हैं कि जो मुझसे हे प्रभू हे प्रभू कहता है उन में से हर एक स्वर्ग के राजमे प्रवेश नहीं करेगा है क्योंकि जितने भी लोग कहते हैं हे प्रभू हे प्रभू का मतले में प्राथना जो करते हैं या प्रभू के पास आकर उसे बाचीत करते हैं वचन पढ़ते हैं या उसकी सिवा करते हैं उनके विश्य में निखा हे प्रभू ये प्रभू कहने वाले वो ही हैं निका उन में से हर एक स्वर्क के राज में प्रवेस नहीं करेगा हर एक नहीं करेगा कौन करेगा वही जो मेरे पिता की इच्छा पर जलता है, जो प्ता की इच्छा पर जलता है। पिता की इच्छा ऊना ही हम सबसा करतव की है। फिर वह के बाइस पंद में आकर कहते के उस दून बहुत तेरे मुझसे कहेंगे ए! उस दिन है प्रभु कि हमने तेरे नामसे भवश्यवानी नहीं की। तो क्या प्रभु येस्व मसी इन भविश्य वक्ताओं को और इन चंगाई करने वाले पास्टरस को और अचंबे के काम करने वाले लोगों को क्या कंडम कर रहे हैं? उस बरदान को व्यर्थ रहा रहे हैं प्रभु येस्व मसी नहीं दोस्तों ऐसा नहीं है प्रभु येस्व मसी पवित्र आत्मा के किसी काम को कंडम नहीं करते वो कंडम कर रहे हैं उन लोगों को जो आकर ये समस्य के कह रहे हैं कि हमने तेरे नाम से दुष्टात्मा को निकाला हमने भविश्यमानिया की हमने अचंभे के काम किये फिर 23 आयत में वो कहते हैं तब मैं उनसे खुल कर कह दूँगा कि मैंने तुमको कभी नहीं जाना हे को कर्म करने वालों मेरे पास से दूर हो जाओ ये बहुत ही डरावनी और भहंकर बात है हर एक पाश्टर के लिए जो भविश्यवानी करता है जो चंगाई देता है जो अचंभे के काम करता है उनके लिए ये वचन भहुत ही कठोर है उनको इस बात को समझना होगा कि प्रभु ये सुमसी ने ऐसा क्यूं कहा अगर आप भविश्यवानी करते हैं तो आपको ये वचन आज सुनना चाहिए अगर आपके पास चंगाई का वरदान है आपके हाथ रखने से ही प्रात्ना करने से ही लोग चंगे हो जाते हैं तो ये वचन आपको सुनना चाहिए आज इस भेद की बात को मैं आपके वपर खोलने जा रहा हूँ कि क्यूं कहा ये सुमसी ने कि हे को कर्म करने वालों मेरे पास से दूर हो जाओ मैं नहीं जानता कि तुम कौन हो जो अचंबे के कारे करने वाले हैं प्रभू ये सुमसी के नाम से वो भी इस वचन को सुने क्यूं कहा ये सुमसी ने बहश्यवक्ताओं से चंगाई का वरदान पाएवे लोगों से और अचंबे के कारे करने वाले लोगों से कि हे को कर्म करने वालों मेरे पास से दूर हो जाओ मैं तुम्हें नहीं जानता दोस्तों जब चंगाई का वरदान हमको मिल जाता है जब हम देखते हैं कि हमने अचंबे के काम करने शुरू कर दिये हैं पास्टेस लोग एवेंजिलिस्ट और एरेवेरेंट बिशप ये लोग जब बड़े-बड़े काम करने शुरू कर देते हैं तब क्या होता है उनके अंदर कहीं ना कहीं एक घमंड आ जाता है घमंड आ जाता है तब उनके मूँ येसु मसी को अच्छा नहीं लगता अच्छा नहीं लगता क्योंकि येसु मसी ने किस पर में कहा है कि जो मेरी पिता की इच्छा पर चले तो पिता की इच्छा क्या है कि पिता का नाम हो प्रभु येसु मसी का नाम हो अपना नाम ना हो लोग करते क्या हैं कि जब चंगाईयां पा जाते हैं लोग तो क्या कहते हैं कि मैंने तुम्हें चंगाई दी है मैंने तुम्हारे लिए प्राथना की मैंने भर्ष्यवानी की मैंने अचंबे के कारे किये मैं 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 जब पास्टर लोग इन आश्चरे कर्मों के आगे, इन चंगाईयों के आगे, इन भष्यमानियों के आगे, इन अचंबे के कारेओं के आगे अपना नाम लगा देते हैं, जब कहते हैं कि ये मैंने किया है, महाँ पर वश्रापित हो जाते हैं, महाँ पर वश्रापित हो जात वो कहता है कि चंगा करने वाला तो मैं हूँ देखे निर्गमन 15 अध्या उसके 26 पर में देखे क्या लिखा है यदि तु अपने परमेस्ट यहवा का वचंतन मन से सुने और जो उसकी दृष्ष्टी में ठीक है वही करे और उसकी अध्याओं पर कान लगाए और उसकी सब वि देखे जा है उनमें से एक भी तुझ पर ना भेजूँगा तो कि मैं तुम्हारा चंगा करने वाला यहवा हूं चंगा करने वाला तो परमेस्टर है फिर हम कैसे कह सकते हैं कि मैंने तुम्हें चंगाई दिये फिर हम कैसे कह सकते हैं कि मैंने भगश्यवानी की और पूरी ह फिर हम कैसे कह सकते हैं कि मैंने अचंबे के कारे किये तुम्हारे जीवन में अगर मैं प्रातना नहीं करता तो आपके जीवन में काम नहीं होता अगर मैं प्रातना नहीं करता तो आपको चंगाई नहीं मिलती मैं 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 जहां पर हम मैं लगा देते हैं वहीं पर ही सारी बात खराब हो जाती है दोस्तों मैं को अंग्रेजी में कहा जाता है आई सीधा डंडा मैं आपको बताता हूँ अंग्रेजी में कहते हैं आई मैं को अंग्रेजी में कहते हैं आई जैसे के यह आई है दोस्तों हमें इस आई को काटना पड़ेगा इस तरह से, जब तक ये आई, ये मैं, ये अंकार, ये एहम, ये गर्व, ये घमंड हमारे अंदर रहेगा, हम प्रभू के योग्या नहीं है, क्योंकि प्रभू सबसे ज़्यादा घमंडियों से खिलना करता है, लुसीफर में घमंड आया, प्रभू ने उसको उतार कर फेक द क्याते कि मैंने चंगाई दी, वो ध्यान से सुनने, आज के बाद ऐसा ना करें, बोने कि प्रभू ने आपको चंगाई दी है, प्रभू की महिमा करो, भविश्यमानी पूरी हो जाती है, तो वो तो प्रभू तो अपना काम करता ही है, तो यही कहें, कि प्रभू ने प्रभु में जो मैं करता हूं उससे प्रभु को महिमा मिले। अगर भरिश्यमानी पूरी हो रही है आपकी तो प्रभू को महिमा मिले अगर लोग चंगाई पार रहे हैं आपकी प्रात्ना से तो प्रभू को महिमा मिले अगर अचंबे के कार रहे हैं आपकी प्रात्नाओं के द्वारा हो रहे हैं तो प्रभू को महिमा मिले तबी तो प्र तर्तालिस अध्याए और इसका 21 पद यह लिखा कि इस प्रजा को मैंने अपने लिए बनाया है कि ये मेरा गुनवात करें ये शाह 43 और 21 पद लिखा है इस प्रजा को मैंने अपने लिए बनाया है ताकि ये मेरा गुनवात करें हम अपने गुनवात में लग जाते हैं कि मैंन करा है मैंने प्रात्ना की तो तुम जंगाई पा गए मैंने प्रात्ना की तो भर्षवानी हो गई मैंने प्रात्ना की तो अश्चरे करम हो गई मैंने भर्षवानी की तो पूरी हो गई मैंने हम में क्या है हम क्या है हम तो मिट्टी का बरतन है हम तो मिट्टी है आज हैं कल नह को महिमा देने लगेंगे तब प्रभु हमसे कह देगा कि मैं तुम्हें नहीं जानता है को कर्म करने वालो मेरे सामने से दूर हो जाओ प्रेज धलावन दोस्तों जितने भी पास्टर लोग इस वचन को सुन रहे हैं मैं आपसे गुजारिस करता हूं कि इस वचन को शेर कीजे वहां तक पहुचाईए जहां पर लोग चंगाईयां देने के बाद कहते हैं कि मैंने प्रास्न की और आपने चंगाई पाई वहाँ तक इस वचन को पहुचाईए जो लोग भौश्यमानी के पूरी होने के बात कहते हैं कि मैंने भौश्यमानी की और वो पूरी हो गई वहाँ तक इस वचन को पहुचाईए जहाँ पर अचंबे के कारे होते हैं कोई भी कारण नहीं है हमें तो दीन हीन नमर बन के अपने जीवन को वैतिद करना है ताकि परमेसर हमसे कह सके के हेड़ मेरे पिता के धन्ने लोगो आओ उसे राज्य के अधिकारी हो जाओ जो जगत के आदि से तुमारे लिए दियार किया गया है परमेसर इन वचनों के दाराम सबको आश्य दे यदि आज आज आपने कुछ नया सीखा है तो कॉमेंट्स वक्स में जरूर लिखेगा और इस वचन को शेर कीजिए जितना हो सके शेर कीजिए क्योंकि बहुत से पाश्टर ये गलतियां कर रहे हैं कर रहे हैं तो इस गलती की सुधार हो जाएगी और क्या होगा लोगों का जीवन भी बचे जाएगा परमेसर इन वचनों के दाराम सबको आश्य शित करें टूपल्स में आज का सवाल है कि यहना बक्तिस्मा दाता जो है वो क्या खाता था उसका भूजन क्या था अगर आप जानते हैं तो कॉमेंट चॉक्स में लिख दीजिए नहीं तो डिस्क्रिप्टन में आज के वीडियो का लिंक है उसे क्लिक कीजिए और जान लीजिए कि का भोजन क्या था प्रेज़ दरोड मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाए कि जिर्द है सच को पहराने की यदि अभी तक आपने मेरे इन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन को दबाएए तक कि नोटिफिकेशन हर एक जानकारिया आपके पास बिना वेवदान के पहुंच जाए मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और कमेंट्स वक्त में आकर मुझसे जरूर बात्चित कीजिए प्रेज दे लाट आज के लिए बस इतना ही फिर मिलंगा एक नहीं संदेश के साथ एक नया वीडियो लेकर तब तक के लिए मुझे जाज़त दीजिए लेकिन अपना और अपनों का ख्याल कीजिए और इस वीड कर दो